नमस्कार दर्शकों, Adhyatmik Live में आप सभी का बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। मैं हूं आपके साथ चित्रा शर्मा। दर्शकों, हम कभी ना कभी जीवन में परेशान हो जाते हैं अपनी परेशानियों को लेकर, जीवन में आ रही बार-बार बाधाओं को लेकर। क्या कारण है कि जीवन में बार-बार परेशानियां दस्तक देती हैं, बार-बार बाधाएं हमारे जीवन में आकर खलबली मचा देती हैं, बनते बनते काम हमारा अचानक से बिगड़ जाता है। बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं लेकिन सेटअप नहीं हो पाता है, घर खरीदना चाहते हैं लेकिन उसके कुछ और ही रीजंस बन जाते हैं कि हम घर नहीं खरीद पाते हैं। ये सारी ऐसी प्रॉब्लम हैं जिनसे हम और आप कभी ना कभी दो चार जरूर होते हैं। अब ये सारी प्रॉब्लम्स क्यों आती हैं और इन सभी प्रॉब्लम्स का हम टैरो कार्ड रीडर के जरिए जो है कैसे सोल्यूशन कर सकते हैं, ये सारी बातें आज आपको हम बताएंगे। तो चलिए कार्यक्रम हम शुरू करते हैं और मिलकर स्वागत करते हैं टैरो कार्ड रीडर आचार्य पूनम दीदी का। नमस्कार दीदी, स्वागत है आपका। तो आचार्य जी, सबसे पहले तो हम ये समझना चाहेंगे कि आखिर टैरो कार्ड रीडिंग जो है उसका प्रोसीजर क्या है, किस तरह से ये हेल्पफुल है हमारे फ्यूचर प्रिडिक्शन को लेकर।
जी देखिए, टैरो कार्ड रीडिंग इंडिया की नहीं है, एक इजिप्ट की प्रणाली है। तो इजिप्ट से ये आया है और टैरो कार्ड रीडिंग आपकी पूरी प्रेडिक्शन करते हैं। जो भी आपकी लाइफ में समस्याएं चल रही हैं, जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं, उसको ये पूरी तरह आपको समाधान देते हैं।
तो अगर आप फ्यूचर प्रिडिक्शन को लेकर चिंतित हैं या अपने बारे में आप जानना चाहते हैं कि भाई भविष्य में हमारे साथ क्या होने वाला है, भविष्य हमारा कैसा रहेगा, तो टैरो कार्ड रीडिंग जो है वो एक ऐसा जरिया है जो आपको एग्जैक्ट जानकारी देता है, एग्जैक्ट नॉलेज देता है। अच्छा आचार्य जी, यहाँ पर एक बात मैं आपसे और पूछना चाहती हूँ। लोग अक्सर जो है वो वैदिक ज्योतिष की तरफ उनका रुझान ज्यादा होता है बजाय टैरो कार्ड रीडिंग में, तो ऐसा क्यों है कि वैदिक ज्योतिष को लोग ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं, टैरो कार्ड रीडिंग को लोग जो है इसके बारे में इतना अवेयर नहीं है, क्या इसके पीछे कारण है?
बिल्कुल, ये आपने बिल्कुल सही बात कही कि वैदिक ज्योतिष क्योंकि बहुत पुराने समय से हमारे वेद पुराण ये जो पहले ऋषि मुनि थे वो भी सितारों को देख के पता लगा दिया करते थे भविष्य, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है। लेकिन उसी तरह की प्रेडिक्शन, जिस तरह मैं भी वैदिक ज्योतिष करती हूँ, इसको, इस बात को मैं भी मानती हूँ, लेकिन अगर आप मेरे से आप अपनी कुंडली दिखाइए या टैरो कार्ड के जरिए आप अपना भविष्य जानिए, एक जैसा ही आंसर आएगा। इसका एक रीज़न है, जो हमारी एनर्जीज होती हैं टैरो कार्ड के ज़रिए हम सामने वाले की एनर्जी को लेके वो पॉजिटिव है या नेगेटिव, उसके हम सबकॉन्शियस माइंड से क्वेश्चन जान के टैरो कार्ड्स के ज़रिए उसको जवाब मिलता है और जो भी वो आंसर आता है एग्जैक्ट वो वैदिक ज्योतिष आप उसका देख लीजिए या फिर मैं टैरो कार्ड से देखूं वो सेम ही आएगा, इसमें कोई भी ज़रा भी अंतर नहीं होता है।
जी।
तो इसका ये कहना गलत होगा कि टैरो कार्ड से आप भविष्य सही नहीं बता सकते या वैदिक ज्योतिष से सही बता सकते हैं, सेम ही इसका आंसर आता है।
चलिए, तो सेम आंसर आता है। अगर आप टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए भी अपने फ्यूचर को जानना चाहते हैं या प्रेजेंट में क्या हो रहा है ये समझना चाहते हैं तो टेरो कार्ड रीडिंग जो है एक बहुत अच्छा माध्यम बन जाता है। अच्छा, नंबर से अगर हम इसको जोड़कर देखें, जैसे जो बर्थ के नंबर होते हैं, मान लीजिए कोई एक नंबर का बॉन्ड है, किसी का बर्थ नंबर टू आता है, थ्री आता है, तो ये नंबर्स कैसे टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए हम जान सकते हैं कि कैसा है, अच्छा है, नहीं अच्छा है, पॉजिटिविटी दे रहा है या नेगेटिविटी दे रहा है, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपसे हम समझना चाहते हैं। एक से लेके दस नंबर्स की जो प्रेडिक्शन है वो हम आपसे चाहते हैं कि आप टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए हमें करके बताएं। सबसे पहले नंबर एक के बारे में आपसे हम जानना चाहेंगे।
बिल्कुल, हम न्यूमरोलॉजी से देखें तो नंबर एक के हम टैरो कार्ड्स निकालेंगे और उसी प्रकार बताएंगे कि क्या कहता है, क्या उनको प्रेडिक्शन करनी है और क्या कहता है उनका।
ध्यान रखना चाहिए, फ्यूचर कैसा उनका रहेगा, जॉब में रहें या बिजनेस में रहें, ये सारी तमाम ऐसी बातें हैं जो लोग जानना चाहते हैं।
देखिए, नंबर एक वालों के लिए जो कि मेष राशि माना जाता है, जो हम न्यूमरोलॉजी में बताते हैं, नंबर एक यानी कि सूर्य का नंबर, नंबर एक पावर का नंबर, जो कि बहुत पावरफुल है, उनके हाथ में पावर रहेगी, वो जो चाहे कर सकते हैं, अच्छा नाम और काम उन्हें मिलेगा, अच्छा नाम कमाएंगे, एक राजा की तरह वो रहेंगे कह सकते हैं कि, क्योंकि चीज़ें उनके हाथ में हैं और बहुत ज़्यादा हाई थॉट्स रहेंगे उनके, अपना इसमें बिजनेस में अगर कहेंगे तो बहुत ज़्यादा वो हाई थॉट्स लेके चलेंगे और जीवन में तरक्की भी करेंगे, पॉजिटिव रहेंगे। ये हमारा एक नंबर वालों के लिए प्रेडिक्शन है।
चलिए, तो एक नंबर जिनका बर्थ नंबर है वो इन सभी बातों को ध्यान में रखें। सूर्य का नंबर होता है, पॉजिटिविटी का नंबर रहता है, राजाओं की तरह आप लोग राज करने वाले हैं, तो बहुत अच्छा ये सारी बातें एक नंबर वालों के लिए बताई गई हैं। अब जिनका बर्थ डेट दो आता है, टू आता है, वो किन किन बातों का ख्याल रखें, उनका फ्यूचर कैसा रहने वाला है, ये भी आपसे समझना चाहेंगे।
जी बिल्कुल, देखिए दो नंबर यानी चंद्रमा का नंबर और दो नंबर का हमारा कार्ड आया है जो कि बहुत ज़्यादा ये अपनी सोच से अपने आप को खराब कर रहे हैं, क्योंकि इनकी सोच नेगेटिव हो रही है कहीं ना कहीं। अपने आप को इन्हें संभालना चाहिए इनका, क्योंकि बहुत अच्छा समय आने वाला है। व्हील ऑफ फॉर्चून यानी भाग्य का पहिया, तो दो नंबर वालों का समय बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है, लेकिन अपनी ही सोच में कहीं ना कहीं डूब के ही अपने समय को खराब करते जा रहे हैं। तो थोड़ा अपनी सोच से उभरें, दोस्तों से मिलें, उनके पास बैठें और पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव एनर्जी में रहें, इनके लिए बहुत अच्छा समय है।
चलिए, तो दो नंबर वालों को यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा अपनी सोच को लेकर, थोड़ा सा पॉजिटिविटी अपने मन में लेकर आनी होगी, अपने ऑरा को थोड़ा सा पॉजिटिव रखना होगा और आने वाला जो समय है वो दो नंबर के जातक जातिकाओं के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो इसलिए आने वाले समय का इंतजार करें, लेकिन पूरे आत्मविश्वास के साथ और पॉजिटिविटी के साथ। अब नंबर आता है तीन का। तीन नंबर के लिए टैरो कार्ड क्या कह रहे हैं, किस तरह के कार्ड्स निकले हैं, बताइए। बताइए।
जी देखिए, तीन नंबर वालों के लिए भी बहुत हाई थॉट्स हैं। ये बहुत ज़्यादा कई प्रकार के सपने देख रहे हैं, जैसे कि मैं यहाँ भी पैर रख लूँ, वहाँ भी रख लूँ, ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, मुझे सब कुछ मिल जाए। लेकिन दिन में सपने देखने से कुछ नहीं होता। अगर आप कड़ी मेहनत करेंगे, क्योंकि तीन नंबर गुरु का नंबर होता है, अपने बड़ों का सम्मान करें, बड़ों की सेवा करें, आदर करें, तो आपके काम बहुत अच्छे बनने लगेंगे। खाली हवाई पुलाव ना बनाएं। इस तरह से इनके बारे में आ रहा है, तो इनका बहुत अच्छा समय जाएगा, क्योंकि इन्हें बड़ों की बस सेवा करनी है और उनका आदर सम्मान करना है।
चलिए, तो तीन नंबर वालों को ये बहुत ज़रूरी है ध्यान में रखना कि भाई अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं या आसपास जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका आदर करना है, सम्मान करना है, रिस्पेक्ट करना है और मल्टीपल थॉट से बचना है। खुली आंखों से सपने नहीं देखने हैं। अगर आप अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी, कड़ी मशक्कत करनी होगी, तब जाके आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। तो तीन नंबर वालों को ये सारी बातें जो हैं ध्यान में रखनी है। अब हम बात करते हैं नंबर चार वालों की, उनके लिए कार्ड्स क्या आए हैं और किस तरफ इशारा कर रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए नंबर चार की बात करते हैं तो इनके लिए कार्ड्स पॉजिटिव आए हैं, कोई भी कार्ड नेगेटिव नहीं है, क्योंकि चार नंबर राहु का होता है। तो पिछले साल हमारा 2020 जैसे कि बहुत बुरा गया, राहु का कार्ड था, लेकिन क्योंकि इस बार राहु अच्छी स्थिति में है तो नौकरी पेशा व्यक्ति जो है या बिजनेस में है उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है। उनको अपने काम में भी सेटिस्फेक्शन मिलेगी, अपने बिजनेस में भी, और उन्हें कहीं ना कहीं भगवान का ध्यान भी करना चाहिए, जिनके जिससे उनका राहु और मजबूत होगा। और किसी को दान दक्षिणा भी कर सकते हैं। हाँ, उनको केवल अपने भगवान की पूजा करनी चाहिए जिन्हें वो मानते हैं, बाकी उनके लिए बहुत अच्छी नई नई अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, अच्छा जाएगा ये।
चलिए जी, तो चलिए चार नंबर वालों का भी समय अच्छा रहने वाला है। नई नई अपॉर्चुनिटीज आपका इंतजार कर रही हैं, बस आपको जो है थोड़ा सा ध्यान अध्यात्म में लगाना है, ईश्वर की भक्ति में अपना थोड़ा सा जो है ध्यान को आपको डाइवर्ट करना है। उसके बाद समय आपका अच्छा ही अच्छा है। पांच नंबर वालों की बात कर लेते हैं, जिनका बर्थ डेट फाइव है, उनके लिए कार्ड्स किस तरह के आ रहे हैं, किस तरफ इशारा कर रहे हैं, ये बता दीजिए।
देखिए, पांच नंबर होता है बुध का। बुध यानी हमारी बुद्धि, हमारी सोच।
जी,
कहते हैं जैसी जिसकी सोच वैसा उसका जीवन। तो बुध के लिए आपको अपनी, इस बार भी आपको अपनी सोच को खुला रखना होगा, अपनी बुद्धि और विवेक से काम लेना होगा। बाकी अपॉर्चुनिटीज आपके लिए भी हैं, समय बहुत अच्छा है इनका। और पांच नंबर बुध का ही ये हमारा साल चल रहा है दो हज़ार इक्कीस, तो बुध वालों के लिए कोई कमी नहीं है। ये केवल अपनी तकलीफों से अपनी बुद्धि को किसी भी बहकावे में आके खराब ना करें और अपनी पावर को लेके चलें। जो इनके इनमें पावर है बुद्धि की, सोच की, उसका अच्छे से इस्तेमाल करें। समय इनके लिए बहुत अच्छा है, अपॉर्चुनिटीज इनके लिए भी बहुत आ रही हैं।
चलिए, तो पांच नंबर वाले भी इस बात का ध्यान रखें कि समय उनका बलवान जरूर है, लेकिन समय का सदुपयोग करना है, अपॉर्चुनिटीज को जो है सही डायरेक्शन में लेकर जाना है, नेगेटिविटी को अपने भीतर जो है जगह नहीं देनी है, पॉजिटिविटी को आप अपनाएं। उसके बाद समय आपका बहुत अच्छा चल रहा है, इस समय का सदुपयोग आप लोगों को करना है। अब बात आ जाती है नंबर छह की। नंबर छह वालों के लिए किस तरह के कार्ड्स आए हैं और किस तरफ इशारा कर रहे हैं, क्या उनका फ्यूचर है?
जी देखिए, छः नंबर यानी शुक्र का नंबर। शुक्र मीन्स लग्जरी लाइफ और रोमांस के लिए, हस्बैंड वाइफ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जिनका छः नंबर है उनको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उनको नए नए नौकरी के या बिजनेस के बाहर से भी ऑफर आ सकते हैं, विदेश से भी अगर वो करना चाहते हैं तो। जो पुरानी उनकी कोई भी चीज़ या बिजनेस या जॉब जो भी ख़त्म हो गई है, छूट गई है, आप उसको उससे हट जाइए और नई अपॉर्चुनिटीज़ लीजिए, नई दिशा में बढ़िए। जो पुराना था वो ख़त्म हो गया, आपके जीवन में बहुत कुछ नया होने वाला है, आपको बाहर से भी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, बहुत अच्छा है उनके लिए समय।
तो चलिए, छह नंबर वालों का भी समय जो है बहुत अच्छा है और फॉरेन से भी आ, काम की, जॉब की, बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज आपका इंतजार कर रही हैं। तो अगर इस तरह की उपलब्धि आपको मिलती है तो उसको जरूर एक्सेप्ट कीजिएगा। बाकी क्या-क्या आपको ध्यान रखना है ये आचार्य जी ने आपको बता दिया है। अब हम बात कर लेते हैं नंबर सेवन की। जिनका नंबर सात है उनके लिए कार्ड्स क्या कह रहे हैं?
देखिए, सात नंबर होता है केतु का नंबर और इनको बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में मेहनत करनी पड़ेगी। मीन्स इतनी ज़्यादा कि जैसे कहते हैं ना कि मेहनत कर कर के थक गए, इतनी जब ये मेहनत करेंगे उसके बाद इनको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, लेकिन मेहनत करते रहना है, ये नहीं कि थोड़ा किया और उसके बाद बैठ गए। मिलेगा ज़रूर कि मेहनत का फल ज़रूर मिलता है, तो इनके लिए थोड़ी मेहनत ज़रूरी है।
तो सात नंबर वालों को ये ध्यान में रखना है कि उनको मेहनत करनी है, जितनी मेहनत वो लोग करेंगे उतना ही अच्छा फल उनको मिलेगा, मेहनत से पीछे नहीं हटना है। ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं आप अगर अच्छी पोजीशन पे स्टेबल होंगे तो सिर्फ और सिर्फ अपनी मेहनत के दम पर, इसलिए सात नंबर वाले जरूर मेहनत करें, मेहनत का फल जरूर मिलेगा और मेहनत से ही आप जो हैं एक अच्छे मुकाम को हासिल कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, बारी आ जाती है नंबर आठ की। नंबर आठ के लिए कार्ड्स कैसे आए हैं?
जी, नंबर आठ है शनि का नंबर, ठीक है। तो नंबर आठ वालों के लिए सेटिस्फेक्शन का कार्ड है। आपको एक कदम आगे बढ़ाना है, अपॉर्चुनिटी आपके पास है, अगर आप आगे नहीं बढ़ेंगे तो वो कोई और ले जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपको काम करने में थोड़ा आगे चलना होगा, एक कदम उठाना होगा, तो अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल जाएंगी क्योंकि आपका समय भी बहुत अच्छा आ रहा है। द सन का कार्ड है, आपको आगे आप बढ़ेंगे तो आपको कोई रोकने वाला है नहीं। आप मेहनत करिए, आगे बढ़िए, सफलता आपके सामने है।
चलिए, तो आठ नंबर वालों को भी किन-किन बातों का ख्याल रखना है, ध्यान रखना है, आचार्य जी ने बता दिया है आपको। मेहनत करने से पीछे नहीं हटिएगा, मेहनत अगर आप करेंगे तो जो ख्वाब आप देख रहे हैं, जो सपने आप बुन रहे हैं, वो सपने आपके जरूर फलीभूत होंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, नंबर नौ के बारे में जानेंगे कि नंबर नौ वालों का कार्ड कैसा आया है।
नंबर नौ यानी मंगल का नंबर। मंगल बहुत गुस्से वाला प्लेनेट है हमारा, तो जो ये नंबर वाले हैं, नौ नंबर वाले, ये गुस्सा ना करें, धैर्य से काम ले, सबसे पहली बात। अगर ये गुस्सा नहीं करेंगे, इनको अपने गुस्से के बाद ये लगता है कि सब कुछ जीवन में ख़त्म हो गया, पर ऐसा कुछ नहीं है। आप धैर्य से काम लीजिए, आपके पास बहुत कुछ है, आपके पास आपकी हैप्पी फैमिली लाइफ है, आपको कुछ भी इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है, जो है वो आपको मिल जाएगा। केवल आप खुश रहिए, दूसरों की मदद करिए, और आपके पास सब कुछ आने वाला है खुद ब खुद।
चलिए, तो नौ नंबर वालों को भाई बहुत जरूरी है इस बात का ध्यान रखना कि आपको गुस्सा नहीं करना है, अपने गुस्से पर आपको काबू पाना है, कंट्रोल करना है। यदि गुस्से पर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो जीवन में सफलताएं आपका इंतजार कर रही हैं, अच्छे मुकाम आपका इंतजार कर रहे हैं। जैसा कि आचार्य जी ने कहा कि जीवन में कभी पीछे मुड़कर देखने की आपको आवश्यकता नहीं होगी यदि आप अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लेते हैं तो। तो एक से लेके नौ नंबर टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए आपने जान लिया है कि भाई एक नंबर जिनका है, दो नंबर जिनका है, या तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जिनके नंबर हैं, उनका फ्यूचर कैसा रहने वाला है, किन-किन बातों का उनको ख्याल रखना है और किस तरह से जो सफलताएं हैं उन लोगों को मिलेंगी। अब यहाँ पर, अ, आचार्य जी एक सवाल मैं आपसे कॉमन पूछना चाहती हूँ, क्योंकि टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए हम लोग प्रिडिक्शन कर रहे हैं, अपने फ्यूचर को देख रहे हैं, तो आजकल के टाइम में एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है मेल की, फीमेल की, कि उनकी जो मैरिड लाइफ है, हम कपल्स की बात कर रहे हैं, जो मैरिड लाइफ है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाती है। अब चाहे हम प्रोफेशन को लेकर ले लें या पर्सनल लाइफ ले लें या और कोई रीज़न ऐसा बन जाता है जिससे हस्बैंड और वाइफ के बीच में जो एक तालमेल होना चाहिए, एक जो कम्युनिकेशन होना चाहिए, वो कहीं ना कहीं धूमिल होता जा रहा है। हस्बैंड वाइफ आपस में बात नहीं करते हैं, झगड़ा इस कदर बढ़ जाता है कि नौबत जो है वो डाइवोर्स तक पहुंच जाती है। तो इन सभी बातों को हम टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, किस तरह से हम देख सकते हैं, ये आपसे थोड़ा सा मैं जानना चाहती हूँ।
जी बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छी बात कही कि आजकल ये प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। मेरे पास इवन इसी तरह की कॉल्स और इसी तरह की प्रॉब्लम्स आते हैं। जो युवा युवती हैं उनके लव रिलेशनशिप को लेके बहुत ज़्यादा वो लोग परेशान हैं, और जो मैरिड लोग हैं, कपल्स हैं, वो अपनी शादी को लेके बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो ये प्रॉब्लम्स आजकल बहुत बढ़ गई हैं। कुछ लोगों के वाइब्रेशंस मैच नहीं खाते, कुछ लोगों की बोलचाल आपस में नहीं मिलती, और कुछ लोगों के और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं जो हम सार्वजनिक नहीं बोल सकते। तो ये मैं इनकी इस, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको वन टू वन जो हमारे स्क्रीन पे नंबर्स आ रहे हैं उन पे आप कॉल करिएगा या मेरे से पर्सनल आप डिस्कस करिएगा, उसमें मैं बता सकती हूँ। बाकी सबके लिए कैसे उपाय बता पाना ये थोड़ा सा मुश्किल होगा। वैसे आपने बहुत अच्छी बात कही, ये बहुत हमारी कॉमन प्रॉब्लम ये समाज की हो गई है, क्योंकि इनको संभालना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रिश्तों में प्रॉब्लम तो हमारा सारा माइंड और सारी चीज़ें हमारी डिस्टर्ब हो जाती हैं। जब हमारे घर में शांति नहीं हो तो फिर हम काम भी नहीं कर पाते। एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ गई है, तो इसका मैं थोड़ा आपको अभी यहाँ पे नहीं बता पाऊंगी।
जी जी। तो देखिए, बहुत सारी बातें दर्शकों ऐसी होती हैं जो सार्वजनिक तौर पर सभी लोगों को नहीं बताई जा सकती हैं, इसलिए अगर आप पर्सनली आचार्य जी से मिलना चाहते हैं, मुलाकात करना चाहते हैं, वाकई में अपने बारे में आप समझना चाहते हैं टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए, तो स्क्रीन पर आप नंबर्स देख रहे हैं, डिटेल्स देख रहे हैं, इन पर आप कांटेक्ट करें, अपॉइंटमेंट लें और आचार्य जी से आपकी मुलाकात हो जाएगी। बाकायदा वो आपके प्रेजेंट को लेकर, फ्यूचर को लेकर हर एक प्रेडिक्शन वो बताएंगी जो आपके लिए जानना जरूरी हो जाता है। अब जिस तरह से हम लोग लव लाइफ की बात कर रहे हैं या मैरिड लाइफ की बात कर रहे हैं, तो बारह राशियों के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि प्रत्येक राशि के जातक जातिकाओं के जीवन में इस तरह की जो बातें हैं मैरिड लाइफ को लेकर या लव लाइफ को लेकर कैसे रहने वाली हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि के जो जातक हैं, जातिकाएं हैं, उनके लिए फ्यूचर कैसा रहने वाला है मैरिटल स्टेटस को लेकर या लव लाइफ को लेकर?
जी, बारह राशियों के बारे में हम जान लेते हैं, ये बेहतर रहेगा। मैं आपको बताती हूँ, मेष राशि वालों को क्या क्या उनका रिलेशनशिप रहने वाली है?
जी, किस तरह का रहने वाला है?
जी देखिए, मेष राशि वालों के लिए बहुत ही पॉजिटिव कार्ड आया है, टू ऑफ कप्स, जो कि लव एंड रिलेशनशिप का ही कार्ड होता है। बहुत पॉजिटिव रहेगा इनके लिए और इनकी जो प्रेमिका है या पत्नी है उनके साथ इनकी बहुत अच्छी बनने वाली है और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो इनका रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहेगा और जिसका नहीं है उसका हो जाएगा।
चलिए, तो मेष राशि के जो जातक जातिकाएं हैं उनके लिए कार्ड बहुत पॉजिटिव आया है। अगर आप शादीशुदा जोड़ा हैं तो आपके बीच में जो एक सामंजस्य होना चाहिए पति पत्नी के बीच में, वो बहुत अच्छा रहने वाला है। और यदि आप लव लाइफ के दौर से गुजर रहे हैं, आप सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हैं, तो भी आपका रिलेशन जो है बहुत ही पॉजिटिविटी की ओर आगे बढ़ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों के बारे में कि उनकी लाइफ कैसे रहने वाली है, लव लाइफ कैसे रहने वाली है या मैरिटल स्टेटस जो उनका है वो आगे कैसा रहने वाला है।
जी देखिए, वृषभ राशि वालों के लिए कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में नेगेटिविटी रहेगी। द डेविल का कार्ड छह नंबर शुक्र का कार्ड है। इनके रिलेशंस तो बनेंगे लेकिन रिलेशंस ज़्यादा चल नहीं पाएंगे। इनमें कहीं ना कहीं किसी की वजह से या आपकी बहस की वजह से किसी वजह से नेगेटिविटी आ जाएगी। तो इनको थोड़ा सा सोच समझ के रिलेशंस बनाने चाहिए, क्योंकि इनके लिए ये रिलेशन जो बनेगा बनेगा ज़रूर, लेकिन वो चल नहीं पाएगा। इनके लिए थोड़ा नेगेटिव कार्ड है।
चलिए, तो वृषभ राशि वाले आप निराश ना हो, कार्ड जरूर नेगेटिव आया है, प्रॉब्लम रिलेशन में जरूर आ सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी जिंदगी आपकी जो है इन्हीं प्रॉब्लम्स में निकल जाएगी। देखिए दर्शकों, जहां प्रॉब्लम है वहां उसका सोल्यूशन भी मौजूद होता है, बस जरूरत रहती है तो उस सोल्यूशन को अडॉप्ट करने की। तो वृषभ राशि वाले जो हैं वो यहाँ पर निराश ना हो, कार्ड आपका जरूर डेविल का आया है यानी नेगेटिव आया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी जिंदगी ये जो नेगेटिविटी का साया है आपके ऊपर बना रहेगा। देखिए दर्शकों, जहां पर प्रॉब्लम होती है वहां पर उसका सोल्यूशन भी जरूर होता है। अगर आपके जीवन में प्रॉब्लम आई है, लव लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है, मैरिड लाइफ में आपकी प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका सोल्यूशन भी कहीं ना कहीं बना हुआ है। टेरो कार्ड रीडिंग के जरिए ही इसका सोल्यूशन भी आप लोग जान सकते हैं। और ये सोल्यूशन जानने के लिए आप जो अपनी स्क्रीन पर नंबर्स देख रहे हैं, डिटेल्स देख रहे हैं, बस इस पर आपको कॉन्टैक्ट करना है। आचार्य जी से आप जो है पर्सनली मुलाकात करके अपने बारे में सारी बातें जान सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों की जो आगे लव लाइफ है या मैरिड लाइफ है वो कैसी रहने वाली है?
देखिए, मिथुन राशि वालों की लव लाइफ अच्छी रहेगी। ये चार नंबर राहु का कार्ड है, लेकिन उनका राहु अच्छा चल रहा है, सेटिस्फेक्शन का कार्ड है। तो उनको अपनी लाइफ में, लव लाइफ में या रिलेशनशिप में या शादीशुदा जीवन में उनको सेटिस्फेक्शन मिलेगा, उनको चिंता की कोई बात नहीं है। और जैसा कि आपने कहा कि हम रेमेडीज बताते हैं, उपाय बताते हैं, आप चाहें तो ये हमसे जान सकते हैं।
तो मिथुन राशि वालों का जो कार्ड आया है बहुत ही सेटिस्फैक्शन का आया है। आप लोगों के जीवन में जो है एक ठहराव रहने वाला है, रिलेशनशिप में पॉजिटिविटी रहने वाली है। बहुत अच्छा कार्ड आया है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों के लिए कार्ड किस तरह का निकला है?
कर्क राशि वालों के लिए हमने पहले ही निकाल के रखा है कार्ड। ये है बहुत नेगेटिव कार्ड। आप अपने रिलेशनशिप को लेके या अपने शादीशुदा जीवन में आपके बहुत ही ज़्यादा आप डिप्रेशन में आ सकते हैं इसके चलते। तो आप अपने साथी से बहस ना करें, उनकी जो बात है उसमें उसको is it as it is मान लें, इजी लें। आप ज़्यादा इसमें टेंशन ना लें, वरना आप कहीं ना कहीं रिलेशनशिप को लेके डिप्रेशन में आ सकते हैं।
चलिए, तो कर्क राशि वालों को जो है इस बात का बहुत ध्यान रखना होगा। कार्ड जरूर नेगेटिव आया है, लेकिन रिलेशनशिप को आपको एक अच्छे लेवल का बनाकर रखना है। डिप्रेशन की शिकायत से आपको खुद को बचा कर रखना है कि डिप्रेशन के लेवल तक आप अपने रिलेशन को न लेकर जाएं। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों के लिए कार्ड क्या कह रहा है?
सिंह राशि वाले पे मुझे हंसी आ गई क्योंकि मेरी भी सिंह राशि है और बहुत ही पॉजिटिव कार्ड आया है, जिनके रिलेशंस बहुत अच्छे जा रहे हैं और बहुत अच्छे जाने वाले हैं। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स इस कार्ड का नाम है, जो कि आप रिलेशनशिप की वजह से आपको तरक्की भी मिलेगी, आपको ताकत भी मिलेगी, पावर भी मिलेगी और कहीं ना कहीं आप अपने आप को बहुत ही सुरक्षित फील करेंगे। तो बहुत पॉजिटिव कार्ड है ये सिंह राशि वालों के लिए, जो कि मेरा भी कार्ड है, तो बहुत अच्छा है ये। इस आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
चलिए, तो सिंह राशि वालों के लिए बहुत अच्छा कार्ड निकला है, पॉजिटिव कार्ड निकला है। रिलेशनशिप में अगर आप हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, तो आप अपने आप को बहुत ज्यादा प्रोटेक्टिव फील करने वाले हैं। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों के लिए क्या कार्ड निकला है और किस तरफ इशारा कर रहा है?
कन्या राशि वालों की बात करें तो कन्या राशि वालों का कार्ड आया है the lovers. The lovers means a new relationship with you and एक आपको नया रिलेशन मिलेगा जिसके कारण आप, जिससे आपको बहुत प्यार मिलेगा, बहुत अच्छी ऊर्जा मिलेगी, पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। तो ये शुक्र का कार्ड है, उसकी वजह से आपके लग्जरी लाइफ में भी सफलता मिलेगी आपको। तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है ये, बहुत अच्छा है कन्या वालों के लिए, बहुत अच्छा कार्ड है रिलेशनशिप को लेकर।
चलिए, तो कन्या राशि वाले भी खुश हो जाएं ये बात सुनकर कि उनका कार्ड भी बहुत ज्यादा अच्छा आया है। आपके रिलेशनशिप में भी बहुत ज्यादा ठहराव और पॉजिटिविटी रहने वाली है और साथ ही साथ लग्जरी लाइफ भी आपकी बहुत स्टेबल रहने वाली है। चलिए आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे तुला राशि वालों की। उनके लिए कार्ड क्या कह रहा है?
देखिए, तुला राशि वालों का आया है एट ऑफ कप्स कार्ड, ये हम इस कार्ड को कहेंगे उनके रिलेशन बहुत ज़्यादा अच्छे और बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं रहने वाले, ठीक ठीक उनके रिलेशन चलेंगे। अपने साथी से वो निराशा फील ना करें, जो उनके पास है उसी में गुजारा करें। मीन्स आप समझ रहे हैं कि मेरा साथी अगर थोड़ा सा कमज़ोर है तो उसका सहारा मैं बन जाऊं, इस तरह से उनके रिलेशनशिप चल जाएंगे। लेकिन ये बहुत नेगेटिव कार्ड नहीं है, हम इसको एक नॉर्मल कार्ड कहेंगे कि आपके रिलेशन ठीक चलेंगे, बशर्ते कि थोड़ा आपको भी उसमें हेल्प करनी होगी।
तो तुला राशि वाले ये बात समझ लें, ध्यान रख लें कि भाई सामान्य तरह का कार्ड आपका निकला है और आपको जो है सामंजस्य कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में बनाकर रखना है अपने पार्टनर के साथ। तो इस बात का आपको ख्याल रखना बहुत जरूरी है। आगे बढ़ेंगे, वृश्चिक राशि वालों की बात करेंगे कि उनके लिए कार्ड क्या कह रहा है।
वृश्चिक राशि वालों की बात करते हैं तो आया है थ्री ऑफ कप्स, यानी एंजॉय कार्ड, खुशी का कार्ड, पार्टी का कार्ड। आप अपने, क्योंकि अब हम इसमें रिलेशंस की बात कर रहे हैं कि वो हमारा कैसा रहेगा, तो ये बहुत पॉजिटिव कार्ड है। आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहने वाला है, आप एंजॉय करेंगे उस चीज़ को, आपकी लाइफ में कुछ ऐसा नया होगा जिसकी वजह से आपको बहुत खुशी मिलने वाली है। और क्योंकि गुरु भी अभी हमारे तीन नंबर गुरु का होता है, जैसा कि हम पहले बात कर रहे थे, तो गुरु भी हमारे अब आ, सही हो गए हैं कुंडली में, तो बहुत अच्छा रहने वाला है इनके
तो चलिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए भी कार्ड बहुत अच्छा आया है, आपका जीवन भी अच्छा रहने वाला है। लव लाइफ है या मैरिड लाइफ है, दोनों में ही स्टेबिलिटी बनी रहेगी और प्यार बना रहेगा। आगे बढ़ेंगे, धनु राशि वालों का अब जिक्र यहाँ पर करेंगे, उनकी बात करेंगे कि उनके लिए कार्ड क्या कहता है।
लिए। धनु राशि वालों का कार्ड थोड़ा सा थोड़ा सा क्या नेगेटिव कार्ड है, द फूल. आप अभी किसी से भी रिलेशनशिप में ना आए, क्योंकि इसके चलते आपको किसी से धोखा मिल सकता है। आप अगर हस्बैंड वाइफ हैं तो भी आपस में थोड़ा संभल के रहिए, और आप किसी से रिलेशन में आ रहे हैं या कोई आपको अप्रोच कर रहा है तो उससे आप दूरी बना लीजिए, क्योंकि आपका ये धोखे का कार्ड, आपको कोई भी चीट कर सकता है, इसलिए इस धोखे से बचें और आप अभी अपने आप में खुश रहें। आपको रिलेशनशिप में आने की अभी कोई भी अच्छी स्थिति नज़र नहीं आ रही है।
चलिए, तो यहाँ पर धनु राशि वालों को ये बात बहुत ही अच्छी तरह से अपने जहन में बैठानी है कि अगर आप पति पत्नी हैं तो भी आपको अपने रिलेशन को बहुत संभाल कर रखना होगा, बहुत संभल कर आपको अपनी शादीशुदा जिंदगी में चलना होगा। और अगर लव लाइफ में आप हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो हैं अभी सिंगल ही रहें, आपको कोई नया रिलेशन स्थापित नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, मकर राशि की बात करेंगे।
मकर राशि की बात करते हैं तो मकर राशि वालों के लिए आया है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, ये बहुत पॉजिटिव कार्ड है। आपको रिलेशनशिप को लेके कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, आपका कोई नया फ्रेंड बन सकता है, आपका कोई इतना प्यारा बन सकता है कि आप उसके साथ अपनी लाइफ भी सेटल कर लें। तो ये बहुत पॉजिटिव कार्ड मैं इसको कहूँगी रिलेशन को लेकर।
चलिए, तो मकर राशि वालों के लिए भी बहुत अच्छी बात यहाँ पर निकल करके सामने आई है कि आपका कार्ड भी बहुत पॉजिटिव आया है। आगे बढ़ेंगे, कुंभ राशि वालों की हम बात करेंगे कि उनके लिए कार्ड किस तरह का आया है, क्या उनको बातें ध्यान में रखनी है।
कुंभ राशि वाले थोड़ा सा संभल के रहें। फाइव ऑफ कप्स, इसको हम नेगेटिव कार्ड बोलते हैं, तो इनको रिलेशनशिप को लेके इनके लिए बहुत अच्छा कार्ड हम नहीं कह सकते हैं, तो इनको अभी कोई रिलेशन नहीं बनाना है।
चलिए, तो कुंभ राशि वालों को ये बात ध्यान में रखनी है कि लव लाइफ में अगर आप हैं तो आपको रिलेशनशिप को आगे नहीं इसमें मूव ऑन करना है, इस रिलेशन को आपको यहीं पर रोक देना है, फुल स्टॉप लगा देना है। यदि हस्बैंड वाइफ हैं तो क्या करें?
देखिए, पति पत्नी है तो वो आपस में उतनी ही बात करें जितना जरूरी है, वरना उनमें रोज लड़ाई झगड़े होंगे और मामला खराब होता नजर आएगा।
चलिए, तो यहाँ पर जो है बातचीत पति पत्नी अगर आप हैं तो उतनी ही करनी है जितना कि संभव है और जितना कि जरूरी है। चलिए, अब आखिरी राशि के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है मीन राशि। मीन राशि के लिए कार्ड क्या आया है?
देखिए, मीन राशि की बात करते हैं तो सेवन ऑफ सॉर्ड्स इनका कार्ड आया है और ये भी पॉजिटिव कार्ड है, हाई थॉट्स का कार्ड है। आप अपने रिलेशंस को लेके, आप अपने संबंधों को लेके पॉजिटिव रहें। आपको कहीं ना कहीं नेगेटिविटी उसमें नजर आएगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जो दिखाई दे वही सच होता है। तो आप यदि पॉजिटिव रहेंगे, थोड़ा अपने थॉट से, थोड़ा अपने गॉड से कनेक्शन करके यदि आप अपने आप से क्वेश्चन करेंगे तो आपके लिए रिलेशनशिप को लेके ये चीज़ अच्छी जाएगी।
चलिए, तो मीन राशि वालों को किन बातों का ध्यान रखना है अपनी जिंदगी में, ये बातें भी बता दी गई हैं। अब अगर आप लोग विस्तार पूर्वक चर्चा करना चाहते हैं अपनी मैरिड लाइफ को लेकर या किसी भी जीवन के पहलू को लेकर, तो बहुत जरूरी है कि स्क्रीन पर जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं, जो इंफॉर्मेशन, जो डिटेल्स आप देख रहे हैं, उन पर आप कांटेक्ट करें, आचार्य जी से आप पर्सनली मुलाकात करें और वन टू वन क्वेश्चन करके अपने बारे में हर एक वो बात आप जानें जो कि जानना जरूरी है, चाहे वो फिर मैरिड लाइफ को लेकर है या फिर जॉब को लेकर है, अपने करियर को लेकर आप जानना चाहें, सारी बातें आप जान सकते हैं। बस आपको इन्हीं नंबर्स पर कांटेक्ट करना है। आचार्य जी, आपने हमारे दर्शकों को तमाम बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई हैं, जानकारी बताई हैं, जिससे निश्चित रूप से इनका जो जीवन है, जो भविष्य है, वो बहुत बेहतर होने वाला है। लेकिन फिलहाल हमें कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना है क्योंकि समय इशारा कर रहा है। लेकिन आप हमारे साथ जुड़ी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। नमस्कार दर्शक।
अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।